तो एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल DailyStudyRoutine में। दोस्तों, हर बार की तरह एक और नया नोटिफिकेशन आपके लिए लेके आया हूँ मैं, जो कि सिर्फ टेंथ पास वाले लोगों के लिए है। जी हाँ दोस्तों, जो लोग टेंथ पास हैं उनके लिए भी Govt job की अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। तो दोस्तों, Vacancy निकली है ITBP में, जैसे कि आप देख सकते हैं ITBP में DRIVER की Vacancy निकली है। जो ITBP है वो है Indo Tibetan border police force. जी हाँ दोस्तों, Indo Tibetan border police force में जो Vacancy निकली है वो निकली है Constable की और DRIVER की Vacancy है। और जो ITBP है दोस्तों वो आता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें कितनी Vacancy है, क्या एप्लीकेशन डेट है, क्या Fees है, क्या एज है, क्या एजुकेशन Qualification है और क्या Selection procedure है, सबके बारे में आपको बताऊँगा। और उससे पहले की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि दोस्तों, इस चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि दोस्तों जो भी नई Vacancy आया करेगी मैं इस पर अपडेट किया करूँगा और कोई भी Vacancy आपसे छूटनी नहीं चाहिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो। तो दोस्तों बात कर लेते हैं ITBP में जो Vacancy आई है वो आई है Constable की। दोस्तों ग्रुप सी की Vacancy है। मैं आपको सारी चीज़ें एंड टू एंड दिखाता जाऊँगा। ये ग्रुप सी की Vacancy है दोस्तों, जैसे कि ये लिखा है आप देख सकते हैं, नॉन गैजेटेड पोस्ट, पोस्ट है, ministry of home, home affair के अंदर में आता है ये। और दोस्तों इसमें जो टोटल Vacancy है वो है 458 और ये कैसे कैसे डिवाइडेड हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ साथ में। तो ये देखिए दोस्तों, 458 Vacancy है। एक सेकेंड दोस्तों, ये देखिए दोस्तों 458 Vacancy है टोटल। यूआर की 195 है, एससी की 74 है, एसटी की 37 है, ओबीसी की 110 है और ईडब्ल्यूएस की 42 है। तो दोस्तों टोटल 400 Vacancy, 458 Vacancy है, जो कि मुझे नहीं लगता कोई कम Vacancy है। सभी कैटेगरी में बहुत अच्छी Vacancy है। तो इसको अगर आप टेंथ पास हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं भरने के लिए। और साथ में क्या क्या कैटेगरी है, क्या क्या रिक्वायरमेंट है वो सब मैं आपको बताता जाऊँगा, तो आप नोट करते जाइएगा। और अगर आप एलिजिबल हैं तो बिल्कुल इस फॉर्म को भरें, क्योंकि दोस्तों बहुत ईजी है, बहुत ईजिली आपको Govt job मिल जाएगी। और DRIVER का पे स्केल आगे बहुत जल्दी जल्दी बढ़ता भी जाता है। तो मैं आगे बात कर लेता हूँ कि इसमें एप्लीकेशन डेट क्या है। तो दोस्तों एप्लीकेशन डेट जो है इसकी वो है 27 जून 2023 से 26 जुलाई 2023 तक। मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा जैसे कि। तो ये दोस्तों टोटल डेट है, यानी कि फॉर्म ऑलरेडी खुल चुके हैं आपके 27 जून से और अब डेट खुली हुई है एप्लीकेशन फॉर्म, आप इसको डायरेक्ट जाके भर सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट है 26 जुलाई। ठीक है दोस्तों, आगे बात कर लेते हैं कि इसका Fees कितनी है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसकी Fees कितनी है। दोस्तों इसकी टोटल Fees है वो केवल हंड्रेड रुपीज़ है, जो कि बहुत रीजनेबल है, जो कि हर एसएससी और, अ, जितने भी UPSC के एग्ज़ाम होते हैं उनमें मिनिमम 25 से लेकर 100 तक की Fees होती है। तो इसकी भी हंड्रेड रुपीज़ Fees है। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ इसके Notification में।
ये देखिए दोस्तों, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तीनों के लिए सौ रुपये हैं। S C, S T, ex serviceman, P H सबके लिए कोई Fees नहीं है, ज़ीरो है, ठीक है। आगे दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसमें एज कितनी मांगी गई है, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें एज कितनी मांगी है। इसमें दोस्तों 21 से लेकर 27 साल की एज मांगी गई है, ये देख सकते हैं आप, जैसे कि 27 साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए आपकी। और ये जो एज है ये आपकी कैलकुलेट होगी लास्ट 26 जुलाई 2023 तक, यानी कि 26 जुलाई 2023 तक आप 27 साल से ऊपर आपकी एज नहीं होनी चाहिए। और दोस्तों एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए जो जो रूल होते हैं उसके अकॉर्डिंग ही एज रिलैक्सेशन सबको दिया जाएगा, यानी कि एस सी एस टी के लिए पाँच साल, ओ बी सी के लिए तीन साल, एक्स सर्विसमैन के लिए तीन साल। और ये आप देख सकते हैं उसके अकॉर्डिंग एक्स सर्विसमैन अगर ओ बी सी है, एस सी एस टी है तो उसके अकॉर्डिंग ये सारे आप एज रिलैक्सेशन देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आगे बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन के बाद कि इसमें एजुकेशन क्या मांगी गई है। तो दोस्तों एजुकेशन केवल, जैसे कि मैं शुरुआत में ही आपको बता चुका हूँ, केवल टेंथ पास है एजुकेशन। और टेंथ पास के साथ एक जो मेजर चीज़ मांगी गई है वो मांगी गई है हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस। तो दोस्तों ये बात तो आप सभी जानते होंगे कि अगर DRIVER की Vacancy आई है तो DRIVER के लिए हैवी व्हीकल लाइसेंस की ज़रूरत होगी, क्योंकि ट्रक वगैरह है, उनकी बस है, इस टाइप की जो हैवी चीज़ें हैं वो भी चलाने का उनके पास लाइसेंस होना चाहिए। तो मैं आपको ये दिखा भी देता हूँ कि ये Notification में क्या लिखा हुआ है, तो उससे आप क्लियर हो जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, इसमें ये लिखा, ये देखिए टेंथ पास होना चाहिए और हैवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब हमने सब चीज़ों की बात कर ली है, application date, fees, age, education, post, vacancy. अब हम जो मेन चीज़ है उसके बारे में बात करते हैं, जो कि है Selection procedure की इसमें जॉब मिलेगी कैसे आखिर। तो इसमें दोस्तों तीन स्टेज हैं और इवन मैं तो कहूँगा चार स्टेज हैं। इसमें चार स्टेज रखी गई हैं, जिसमें एक एग्ज़ाम होगा पहले, जो कि जिसकी minimum cut off already define करी हुई है, उसके बाद फिजिकल होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद एक प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट यानी कि व्हीकल के ऊपर टेस्ट किया जाएगा। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप हम सारे उसको बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले कि एग्ज़ाम के बारे में बात करते हैं, जो कि स्टेज वन है। तो स्टेज वन में जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों वो कुछ भी हो सकता है, ओ एम आर बेस्ड भी हो सकता है और कंप्यूटर बेस्ड भी हो सकता है। अभी इन्होंने क्लैरिफाई नहीं किया है, तो वो उसी समय आपके रिटर्न जो एडमिट कार्ड आएगा उसमें उसमें मेंशन होगा। ठीक है, तो ये फेज़ वन की हम बात कर रहे हैं अभी, यानी कि एग्ज़ाम की। ठीक है दोस्तों, तो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ साथ में। ये देखिए रिटन एग्ज़ाम है। जो रिटन एग्ज़ाम है दोस्तों सौ मार्क्स का होगा, जिसमें जनरल नॉलेज के दस क्वेश्चन होंगे, मैथ्स के दस क्वेश्चन होंगे, हिंदी के दस क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश के दस क्वेश्चन होंगे और दस आपके ट्रेड रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, यानी कि व्हीकल के ऊपर भी कोई क्वेश्चन हो सकते हैं कि रेड लाइट है तो किस तरीके क्या करना है, येलो लाइट है तो कितना है, और आ, कितने अगर लिमिट रखी है तो कितने से ऊपर नहीं चलना चाहिए, इस टाइप के कुछ भी क्वेश्चन हो सकते हैं ट्रेड रिलेटेड। तो दोस्तों इस तरह से ट्रेड रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो साठ क्वेश्चन आएंगे और दस दस English, Hindi, maths, general knowledge के आएंगे। तो इस तरीके से सौ क्वेश्चन होंगे दोस्तों और हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा और टोटल दो घंटे का ये पेपर होगा। तो सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के होंगे और इसमें नेगेटिव मार्किंग का कुछ भी नहीं दे रखा है, तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी अगर नहीं दे रखा है तो।
ठीक है दोस्तों, इसमें एक और चीज़ लिखी हुई है कि इसमें जो मिनिमम कट ऑफ है वो ऑलरेडी डिफाइन करी हुई है, तो ये आप लोग देख ही सकते हैं। ये जनरल एक्स सर्विसमैन और ई डब्ल्यू एस के लिए मिनिमम थर्टी फाइव परसेंट लाना ज़रूरी है, यानी कि सौ में से पैंतीस नंबर, और एस सी, एस टी और ओ बी सी के लिए मिनिमम तैंतीस मार्क्स लाने ज़रूरी है, यानी कि सौ में से तैंतीस क्वेश्चन, यानी कि सौ में से तैंतीस मार्क्स। ठीक है, तो इतने तो आपको लाने ही है। उसके अलावा आपकी मेरिट बनेगी तो आपको मेरिट क्लियर करनी ज़रूरी है, तभी आप स्टेज टू के लिए क्वालिफाई होंगे। दोस्तों स्टेज टू इनका वही फिजिकल है, जैसे कि सारे ही एग्जाम में रहता है। तो फिजिकल में आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, स्टेज वन फिजिकल है, स्टेज टू एग्ज़ाम है, यानी कि पहले फिजिकल लिया जाएगा फिर आपका एग्ज़ाम होगा। तो फिजिकल का हम बात कर लेते हैं कि फिजिकल में क्या-क्या रखा गया है। तो आप लोग देख सकते हैं 1.6 किलोमीटर की टोटल रेस होगी, यानी कि रनिंग होगी, जो कि साढ़े सात मिनट में आपको कंप्लीट करनी है। 11 फीट की लॉन्ग जंप होगी, जो कि तीन चांस दिए हो जाएंगे आपको, और साढ़े तीन फीट की हाई जंप होगी, जिसमें तीन मार्क्स दिए जाएंगे, और इसमें कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। केवल ये फिजिकल जो है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो है, पैट है, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा। ठीक है, इसके बाद एक और रखा हुआ है इन्होंने फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, इसमें आपका चेस्ट, हाइट और ये सब चीज़ें मेज़र की जाएंगी। ठीक है, और ये कितनी कितनी होनी चाहिए वो मैं आपको बता दूंगा, ये इसमें ऑलरेडी दे रखा है। तो <clears throat> आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद सेकंड फेज़ जो होगा वो आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। उसके बाद जो थर्ड फेज़ होगा दोस्तों वो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ये देखिए, जिसमें आपके सारे डॉक्यूमेंट को, अगर आप कैटेगरी से हैं तो आपको अपना सर्टिफिकेट देना होगा, सारे टेंथ ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट देने होंगे, ये सारे दे रखे हैं। हैवी व्हीकल का लाइसेंस ले जाना है आपको। ठीक है, इसके बाद जो आपका फोर्थ फेज़ होगा दोस्तों वो होगा प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट। जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि इसके लिए भी मार्क्स दिए जाएंगे, यानी कि टोटल जो मार्क्स है वो आपके दो स्टेज में दिए जाएंगे, एक तो आपके एग्जाम में और एक आपका practical skill test. Practical skill test में दोस्तों क्या होगा कि एग्ज़ाम लिया जाएगा आपका, और जो एग्ज़ाम होगा वो आपका व्हीकल के ऊपर लिया जाएगा, यानी कि आपसे पूछा जाएगा कि इस हर चीज़ के लिए एक एग्ज़ाम में डिफाइन किया गया है। जैसे आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे smooth straight head driving with gears changing, top gear, कैसे गियर चेंज होगा व्हीकल का, कैसे उसको रियर जो व्यू होता है वो पीछे का देखा जाएगा, ऊपर वाले शीशे का क्या काम होता है, साइड मिरर्स का क्या काम होता है। तो इस टाइप से हर चीज़ के लिए आप ये सब देख के जाइएगा। हर चीज़ के लिए अलग अलग मार्क्स डिफाइन किए गए हैं, पाँच पाँच मार्क्स, ये देख लीजिए आप। तो दोस्तों टोटल इस तरीके से पचास मार्क्स इसमें दिए जाएंगे। तो टोटल सौ मार्क्स का एग्जाम हुआ, पचास मार्क्स का ये हुआ, डेढ़ सौ मार्क्स की ओवरऑल मेरिट बनेगी इसकी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका नॉर्मल मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद आपको ऑफर लेटर भेज दिया जाएगा। ठीक है, अब इसमें बात कर लेते हैं कि ये जॉब की पोस्टिंग कहाँ होगी। दोस्तों वैसे तो इसमें ऑल ओवर इंडिया जॉब की पोस्टिंग लिखी हुई है और साथ में अब्रॉड भी लिखा हुआ है, यानी कि नेपाल, भूटान इस तरफ से भी आपको भेजा जा सकता है। तो ये आप इंडिया में तो है ही, अब्रॉड भी आपकी पोस्टिंग कर सकते हैं। इसकी सैलरी की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो सैलरी जो है इसकी वो लेवल थ्री की Vacancy है, पे मैट्रिक्स लेवल जो है, और इसकी बेसिक है वो है इक्कीस सात सौ से सिक्सटी नाइन Thousand nine hundred seven C P C लगा हुआ है, तो इसमें अच्छी खासी Vacancy बनेगी। और वैसे भी अगर इनको कहीं बॉर्डर पे ऐसी जगह पोस्ट किया जाता है जहाँ पे रिस्क फैक्टर ज़्यादा है तो साथ में रिस्क अलाउंसेज वगैरह भी दिए जाते हैं, तो इसमें अलाउंसेज बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो मुझे लगता है कि इसमें अगर आपको ऐसी जगह कहीं पोस्ट किया जाता है जहाँ पर रिस्क अलाउंसेज ज़्यादा हैं तो आपकी थर्टी फाइव से थाउजेंड के आसपास सैलरी ओवरऑल ग्रॉस बनेगी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों मेन बात कर लेते हैं। वैसे मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसका ये सैलरी का स्ट्रक्चर, ये देखिए लेवल थ्री इक्कीस नौ सौ से, और साथ में अलाउंसेज भी इसमें लिखे हैं, तो आप लोग देख लीजिएगा अलाउंसेज सारे कौन कौन से इसमें H R A, medical, risk allowance, सारे अलाउंसेज इसमें मिलेंगे, तो इसको आप देख लीजिएगा। इसका Notification जो है मैं Telegram Channel पे डाल दूंगा और Telegram Channel का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन चैनल में डालूंगा, तो आप वहाँ से जाके Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद बात कर लेते हैं कि इसमें एक और चीज़ है कि जो इसमें मेडिकल में मांगा गया है, क्योंकि ड्राइविंग के लिए आईसाइट अच्छी होनी चाहिए, तो मेडिकल के लिए इसमें आईसाइट अच्छी मांगी, यानी कि सिक्स बाई सिक्स विजन मांगा हुआ है, तो वो भी आप देख लीजिएगा कि आपका है, तो आप इसको ज़रूर भर दीजिएगा। तो दोस्तों इसमें मोस्टली जो जो मेजर चीज़ें हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ। इसके बाद भी अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी रह जाती है, जो आपको कंफ्यूज है फॉर्म भरने से पहले या फॉर्म भरने के बाद, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं उस पर रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।